नमस्कार, मैं रवीराय, जोतिस रोर में आप सबका हर्दिक सागत करता हूँ मुझे बहुत खुशी है कि जो मैंने विप्रीत राज्यों का वीडियो बनाया था उस पर आप लोगों ने अपनी राय दी और कुछ लोगों ने अपने सवाल भी पूछे जिसका मैंने जवाब दिया मेरी इच्छा यही है कि जो जोतिस का ज्यान है वो घर-घर पहुचे और मैं आप लोगों से यह कहना चाहूँगा कि यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तुसे लाइक और सब्सक्राइब करके हमें अपना प्यार जरूर दें और यदि आपका कोई प्रश्ण है तो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना प्रश्ण पूछ रकते हैं जैते भी मुझे समय मिलेगा वैसे मैं आपके प्रश्णों का जवाब दे दिया करूँगा बहर हाल जो भी हो आप हम सुरू करते हैं चर्चा अमला योग पर समझते हैं कि अमला योग होता क्या है किन-किन परिस्थितियों में अमला योग का निर्मान होता है तो देखिए आज जो मैंने कुंडली बनाई है ये मेश लगन की कुंडली है हम इसी कुंडली पर समझेंगे कि अमला योग का निर्मान कैसे होता है तो देखिए लगन में गुरू है चतूर सिस्थान में चंद्रमा है तृतियों में सूर्य है छटे घर में राहू है नौ में स्थान में शनी है दसम में बुद्ध और शुक्र है एक आदफ में मंगल है और बारहमें घर में केतू है सास्त्र के अनुशार यदि लगन अथवा चंद्र दोनों में से किसी एक से भी दशम स्थान में शुख्र इस्थित हो और उन पर कोई पाप प्रभाव ना हो तो अमला योग का निर्वाण होता है अब आईए देखते हैं इस कुंडली में गुरु है लगन मेश है और अगर गुरु से गिने एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस तो लगन से दशम इस्थान में बुध और शुक्र दो शुख्र विराजमान है तो यह एक स्रिष्ट अमला योग है अब चंद्रमा से देखते हैं चंद्रमा से हम कैसे देखेंगे अमला योका निर्मान कैसे होता है तो देखें चंद्रमा यहां इस्थित है एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस चंद्रमा से भी दशम में गुरु है लगन अथवा चंद्र से गुरु हो और पाप प्रभाव से रहित हो कोई पाप गरह ना देख रहा हो या किसी प्रकार का एस्पेक्ट ना हो तेंथ हाउस में जो शुब गरह है उन पर किसी प्रकार का अगर मेलेफिक एस्पेक्ट ना हो तो प्योर अमला योग बनता है और ऐसा अमला योग बहुत शुब होता है बिजनेस के लिए, यदि इंसान बिजनेस में हो, तो बहुत तरक्की करेगा, आशाती सफलता प्राब्द करेगा, यदि इंसान नौकरी में हो, तो नौकरी में वो प्रगती पस पर चलता रहेगा, नित नहीं उचाहियों को प्राब्द करेगा, जिस भी छत्र में वेक्ति हो एक और चीज़ है, ऐसे व्यक्तियों का चरित्र बड़ा अच्छा होता है, चरित्र दोश उनमें नहीं आ पाता है, इसके अलावा वो जहां भी रहते हैं, सब का दिल जीत के रहते हैं, काफी लोग प्रियों होते हैं, सब लोग उनसे सलाह लेते हैं, अब यहाँ पर मैं आप से और बात कहना चाहूँगा, मुझे एक भफ्त ने पूशा था, कि गुरुजी ये बताइए, कि क्या अगर अमला योग के साथ कोई पाप ग्रह बैठ गया, या पाप ग्रह का प्रभाव पड़ गया, तो क्या अमला योग नहीं होगा, मुझे उसका फल नहीं मिलेगा, त लेकिन जसम भवा में शुगुर होने की वज़ा से कुछ न कुछ शुप फल तो आपको अवस्तही प्राप्त होगा, तो यदि आपकी कुंडली में योग बन रहा है, तो आप पुन रूप से निश्शिंत हो जाए, आप जीवन में अच्छी सा फलता प्राप्त करेंगे, जब जब उन ग्रहों की दशा अथवा अंतरदशा आएगी, तब तब आप महसूस करेंगे कि आपको लाव हो रहा है, और इस चीज़ को मैंने फ्रैक्टिकल ही देखा है, बहुत लोगों पर देखा है, तो इसके अलावा इस योग में जन्म लेने वाले व्यक्ति सब का प वसूमती योग पर लेके आऊँगा, और वो एक स्रिष्ट धन योग है, राज योग नहीं धन योग, देखिए राज योग और धन योग में अंतर होता है, यह हम दूसरी वीडियो से समझेंगे, वसूमती योग एक स्रिष्ट धन योग होता है, और उसमें हम दो तिन हस् पहुंचे और देखे जोतिस एक विज्ञान है मैं जोतिस को विज्ञान मानता हूँ और ये जब घर कोने में पहुंचेगा तो हम सब को इसका लाग मिलेगा आज के लिए बस इतना ही नमस्कार